जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Margadarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सर्व पितृ अमावस्या जो कि चौदह तारीख को यानी कि कल है। मेरे कल कहने से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए आजकल मैं तारीख भी आपको बताती जा रही हूँ कि चौदह तारीख को चौदह तारीख को सर्व पितृ अमावस्या। ऐसे में पांच काम आपको अवश्य करना है। अब पूरे पितृपक्ष या तो मैंने जो नियम बताया वो आपने फॉलो किया, या फिर आपने अपने अनुसार किया, अपने परिवार की परंपरा के अनुसार किया, आपने जो कुछ भी किया बहुत अच्छी बात है। नहीं कर पाए हैं तो भी ढूंढ करके आज पांच काम कर लीजिएगा। सारी गलती, सारी भूल चूक माफ़ होगी और जाते जाते पितर आपके जीवन में किसी भी तरह की दुविधा है, बड़े से बड़ा भयंकर से भयंकर पितृदोष लगा है तो उससे मुक्ति दे देंगे। उस पांच कामों की गिनती करेंगे, परंतु दोस्तों ये ध्यान रखना है आपको कि कुछ विशेष कामों को आज नहीं करना है। ये अमावस्या सबसे बड़ी अमावस्या कही जाती है, क्योंकि कहा जाता है कि आज के दिन जो पंद्रह सोलह दिनों के लिए हमारे पितर धरती लोक पे आते हैं उनकी विदाई का ये दिन होता है। वैसे तो मैंने पहले भी आपको बहुत सारी जानकारियाँ इस विषय पे दी हैं, फिर भी कल का दिन बेहद महत्वपूर्ण है और मैं ऐसे नहीं जाने दे सकती हूँ आपको। तो क्या करना है दोस्तों कि सबसे पहले सुबह सवेरे जगिएगा, अपने बिस्तर से पैर रखिएगा, आ, मतलब ज़मीन पे पैर रखिएगा। उसके बाद आपको सबसे पहला काम करना है कि आप धरती माता के पैर छुइएगा। उसके बाद आंख बंद करके अपने पितरों का नाम लेकर के, जैसे देखिए हर पितर तो याद नहीं होंगे, हर पितर हर किसी को पता नहीं होंगे, तो आप आंख बंद करके बस अपने पितरों का ध्यान करके उनको प्रणाम कर लीजिएगा, दोनों हाथ जोड़कर दक्षिण की तरफ मुँह करके। आज परिवार में बच्चे हैं तो उनको भी सिखाइए कि वो ऐसा ज़रूर करें। पतिदेव हैं, परिवार के जो सदस्य हैं, अच्छा कुछ हमारी बहनें कहिए, बच्चियां हमारी कहिए, वो कहती हैं कि हमारे जो है सास ससुर तो हमारे नियम को नहीं मानते हैं। कुछ परिवारों में ये कहा जाता है, जब मैं कोई उपाय आपके बताए हुए करती हूँ कि क्या टोना टोटका करती हूँ, तो देखिए मैं ये तो नहीं कह सकती हूँ कि उनको समझाया जाए, क्योंकि वो बड़े हैं तो उनको समझाने का बहुत अधिकार तो हमारे पास नहीं है, हम बता सकते हैं, लेकिन ये चीज़ कोई टोना टोटका नहीं है। आप लोग करते हैं तो मैं दावे के साथ कह रही हूँ आप करिए। अभी एक बहन का आ, कमेंट आया था, मैंने जो सामग्री नवरात्रि पूजा सामग्री वाली वीडियो अपलोड की थी उसमें उनका आ, कमेंट था कि मैंने एक साल से आपको जो है आपके उपाय किया और विश्वास था मन में कि कहीं ना कहीं कुछ अच्छा होगा मेरे साथ, और अच्छा हुआ। उनके पति की मनचाही नौकरी मिल गई, बल्कि ऐसी नौकरी मिली जिसकी वो कल्पना भी नहीं कर सकती है। दोस्तों आप विश्वास नहीं मानेंगे, कहने को तो कोई कुछ भी कह सकता है कि ये फेक है या जो भी है, लेकिन उन कमेंट के नीचे हर एक कमेंट जो वीडियो मैं शेयर जो कम्युनिटी में शेयर करती हूँ उसके पीछे एक रीज़न होता है कि आप सभी मोटिवेट हो, क्योंकि पूजा पाठ ऐसा रास्ता है ना जिसमें बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है आपको मोटिवेट रहने की, क्योंकि आप मोटिवेट नहीं रह, रहेंगे, कोई चीज़ चार दिन करेंगे छोड़ देंगे तो उसका कोई अर्थ नहीं बनता है। तो मैं प्रयास करती हूँ कि आप लोग अपने तरफ से मोटिवेट रहा करिए, जीवन में चमत्कार होता है, बस ये बताना चाहती हूँ आपको।
एक न एक दिन परिवर्तन होता है। तो चलिए दोस्तों, मैं तो थोड़ा सा मुद्दे से भटक गई। अब ये बताना चाहती हूँ कि सबसे पहले सुबह सवेरे आपने पंद्रह दिन उन्हें प्रणाम नहीं किया किया याद किया नहीं किया, आज ज़रूर कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ है कि आज कहीं से भी अपने पितरों को पितरों के लिए कुछ दान आपको अवश्य करना है। कोई मीठी चीज़ आप अपने रसोई में बनाइएगा। वैसे एक चीज़ बता दूं कि पितरों पितरों के भोजन में आपको आज खीर पूड़ी ज़रूर बनाना है। जो भी जैसे कुछ आपको पता हो, जैसे पुरानी महिलाएं हैं तो वो बता देंगी घर में कि क्या चीज़ आपके पितर को पसंद थी। तो जैसे कि किसी को चने पसंद होते हैं, किसी को हलवा, किसी को खीर, किसी को कुछ नॉनवेज वगैरह नहीं बनाया जाएगा, लहसुन प्याज नहीं बनेगा। भले ही हमारे पितर धरती लोक पे थे तो वो ऐसा ग्रहण करते थे, लेकिन अब उनका लोक बदल चुका है तो हम ऐसा कुछ नहीं बना सकते हैं। जो भी सात्विक चीज़ें उन्हें पसंद थी, आज अपने रसोई को साफ करिएगा और वो चीज़ें ज़रूर बनाइएगा। विशेषकर हो सकता है आपके पितर ऑयली वगैरह नहीं खाते हों, लेकिन आज के दिन कढ़ाई ज़रूर रखना है, अनिवार्य है कढ़ाई रखना। एक कहावत हमारे यहाँ देसी में कही जाती है, कढ़ाई गमकना किचन में ज़रूरी है। तो आज पूरी या फिर जो ऐसी चीज़ें जो तली जाती हैं वो ज़रूर बनाइएगा। हमारे यहाँ जो अरबी के पत्ते होते हैं उनके पकौड़ियाँ बनाई जाती हैं। तो ये सब अलग अलग नियम है, आप अपने यहाँ का नियम देख लीजिए, लेकिन आज कढ़ाई रखकर कम से कम पूड़ियाँ ज़रूर बनाइए। आज के भोजन में जौ का इस्तेमाल भी होता है। कुछ लोगों का क्वेश्चन था कि जौ कैसे इस्तेमाल होगा, तो देख लीजिए जौ के आटा वगैरह मिलता है तो पूरी वगैरह में थोड़ा बहुत दो चार चम्मच डाल दें, नहीं भी मिलता है तो कोई बात नहीं, जो सादा खाना आप लोग खाते हैं वैसे खाना बनाकर अपने पितरों को ज़रूर दीजिए। कुछ प्रश्न था कि जो हमारे बच्चे का टिफ़िन है तो टिफ़िन कराकर हम ये पितरों के लिए भोजन बना सकते हैं, तो आप बच्चों को कुछ अलग टिफ़िन दे दीजिए। उसके बाद आप अपने रसोई को साफ करिए, फिर पितरों का खाना बनाइए। खाना बन जाने के बाद सबसे पहले उसमें से किसी को निकाल के मत दीजिएगा। पहले जैसे मैंने बताया है कि अग्नि में अपने पितरों के लिए भोग समर्पित किया जाता है, तो अग्नि का एक गाय के गोबर का उपला ले लीजिए, उसे जला लीजिए और जो भी खाना बना है उसमें से थोड़ा थोड़ा कोशिश किया जाता है कि थोड़ा कई तरह की चीज़ें आज बने, तो जो आपसे बन सके वो बना लीजिएगा। उस थोड़ा थोड़ा भोजन में से आप अपने पितरों को पितरों का नाम लेते हुए आप भोजन को निकाल देंगी। इसके बाद आप अपने परिवार में किसी को भी खाने पीने को दे सकती हैं, ऐसा बड़ा कोई पूजा पाठ नहीं होता है, ये कर लीजिएगा। अब एक चीज़ का और ध्यान देना है, मैंने एक ही चीज़ आपको बताई कि आज कोई भी मीठी चीज़ रसोई में बनाकर, अपने घर की रसोई में बनाकर, ऐसा नहीं कि खरीद कर हम जलेबी वगैरह या कुछ भी दान कर सकते हैं, अपने हाथ से अपने घर की रसोई में बनाइएगा और उसे बाहर ले जाकर के दान कीजिएगा। खीर, मालपुए या जो भी चीज़ें आप बना सके वो बनाकर किसी भी ज़रूरतमंद का पेट भर दीजिएगा। आप समझिएगा कि आपके पितरों को वो चीज़ मिल गई। इतना महत्वपूर्ण है आज सर्वपितृ अमावस्या के दिन किया गया ये काम।
अगली महत्वपूर्ण चीज़ है, आपको गंगा स्नान करना है दोस्तों। तो अब देखिए, गंगा स्नान में बहुत सारे लोग तो जाएंगे, बहुत सारे लोग जाएंगे, लेकिन बहुत सारे लोग जो मेरी तरह हैं तो वो व्यस्तता के कारण नहीं जा पाएंगे। तो क्या करेंगे आप? मैं बार बार कहती हूँ कि थोड़े काले तिल और थोड़े से जल मिलाकर आप लोग स्नान कर लीजिएगा बाल्टी में जल डाल करके, और ये काम आपको ज़रूर करना है। एक कहावत है ना, मन चंगा तो कठौती में गंगा। माँ गंगा का स्मरण करिए दोस्तों, मेरा विश्वास है वो साक्षात आपकी तकलीफों को दूर करने आएंगी, आपके पितरों को तारने आएंगी, क्योंकि भागीरथी ने माँ गंगा के आह्वान से ही अपने पितरों को तारा था। तो आपके पितर भी आज ऐसा करने मात्र से तर जाएंगे दोस्तों, विश्वास करिए। बस छोटे छोटे उपाय जीवन में चमत्कार दिखाते हैं। तो मैंने कम्युनिटी में बस इसीलिए शेयर किया और करती भी हूँ, क्योंकि पूजा पाठ चीज़ ऐसी है कि जिसमें मोटिवेट रहना बहुत ज़रूरी है। हमें कुछ मिले ना मिले, निरंतर आगे बढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि तभी जाकर चमत्कार होता है जब हम खुद निरंतर बने रहते हैं, विश्वास रहे न रहे। क्योंकि देखिए, कुछ समय के बाद ये शब्द थोड़ा सा कठोर लगेगा, हमारा विश्वास धीरे धीरे डवाडोल होने लगता है, लेकिन जैसे डवाडोल होता है बस चमत्कार उसी क्षण होता है। तो आप लोग अपने विश्वास को थोड़ा सा दृढ़ रखिए और आगे बढ़िए। अब अगला और कौन सा महत्वपूर्ण काम करना है, लेकिन दोस्तों उससे पहले कहना चाहूँगी कि मैं आज रात को, आज यानी कि तेरह तारीख और चौदह तारीख को रात को मैं आपके साथ लाइव जुड़ूंगी नौ बजे, ठीक है। तो नौ बजे हम लोग बातें करेंगे कि आपकी नवरात्रि की तैयारियां क्या हो चुकी हैं और मैंने क्या क्या तैयारी कर ली है। और सर्व पितृ अमावस्या है तो जो भी प्रश्न है आपके उससे जुड़े हुए क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं। बहुत सारी तैयारियां मेरी भी हुई हैं, बहुत सारी बाकी हुई हैं बाकी हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग मुझसे सीखते हैं, मैं भी आप लोग बहुत सारी चीज़ें कभी कभी ऐसे कह जाते हैं कि मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा मददगार होती है। तो आज ऐसी ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की लाइव में होंगी रात को नौ बजे। खाली हैं तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अगली चीज़ है दोस्तों कि आज और क्या करना है। पितरों के लिए भोजन आप निकाल चुके, मीठी चीज़ का ध्यान कर चुके, गंगा स्नान कर लीजिए कर लिए। मैंने बताया है वो गंगा स्नान ध्यान से कर ही लीजिएगा। आज कम से कम बच्चे नहीं कर पाए तो बड़े तो कर ही ले। अब अगली चीज़ और महत्वपूर्ण चीज़ क्या करना है, आज जो खाना आप बनाएंगे अगियारी करने के बाद उसको पंच बलि देना है। अब आप लोग घबराइएगा नहीं, पंच बलि का मतलब पांच बलि नहीं देना है। आज गाय को भोजन उस खाने में से ज़रूर निकालना है, कुत्ते को, कौवे को और ब्राह्मण को। तो ब्राह्मण को आप पका पकाया खाना भी दे सकते हैं या फिर आप अनाज दे दीजिए। अगर नहीं हो पाता तो सीधा निकालिए चावल, दाल, आटा, कुछ दक्षिणा भी रख दिया जाता है, क्योंकि सारी चीज़ें जो हम बनाने खाना बनाने में प्रयोग करते हैं उतनी सारी दान हम नहीं कर पाते हैं, इसलिए कुछ दक्षिणा उसकी भरपाई के लिए रख देते हैं। तो ये हो गया। और पांचवा किसे दान करना है दोस्तों, तो पांचवा आप किसी कुमारी लड़की को भी दान कर सकती हैं, बच्ची को, या फिर आप जो है और जो निरीह जीव हैं उनको दान दे सकते हैं। तो गाय, कुत्ता, कौवा, ब्राह्मण और कन्या सबको आज के दिन खिलाना है। और भी सारे जीवों को आप जिनको चींटियों को भी संतुष्ट करिए। तो ये सब काम करना हमें ज़रूरी है। चींटियां जो है उनको आप जैसे वैसे खाना तो नहीं, लेकिन अनाज जैसे आटा और चीनी ये सब किसी पेड़ की जड़ के पास डाल दीजिए तो वो हो जाए। आज जो था तीन काम मैंने बताया। चौथा, आपको हर स्थिति में पीपल पूजा करना है। हर स्थिति में आप जहाँ कहीं भी हैं पीपल में थोड़ा सा काले तिल, चावल और जल लेकर के आप उत्तर की तरफ मुँह करके या फिर दक्षिण की तरफ भी कर सकते हैं, लेकिन उत्तर की तरफ भी मुँह करके आप अपने पितरों को स्मरण करते हुए पीपल में जल चढ़ाइए। आज शनि अमावस्या है, एक तो शनि जनित कष्ट से भी आप मुक्त हो सकेंगे, साथ साथ आपको एक फ़ायदा और होगा कि पीपल में नारायण साक्षात वास करते हैं। मैं एक बार नहीं अनेकों बार कही हूँ कि वनस्पति पूजन जीवन में चमत्कार कर देता है दोस्तों, तो वो है पीपल पूजा। और कल के दिन स्त्री हैं, पुरुष हैं, बच्चे हैं, अच्छा मैं जो उपाय बताती हूँ वो कोई भी कर सकता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। इन दिनों कई ऐसे सारे कमेंट आए हैं जैसे कि कुंडली दिखाने के लिए कि हाँ, सास ससुर बोलते हैं कि ये ये ढकोसला है, ये ढोंग है। तो देखिए वो कहते हैं उनका काम है, मैं उनको काट नहीं सकती हूँ, वो अपने अनुसार, लेकिन मैं इतना दावे के साथ कह रही हूँ कि ये पूजा पाठ जीवन में चमत्कार करता है, चाहे छोटी पूजा हो बड़ी पूजा हो। और कहने दीजिए किस भक्त को किस जो है लोगों ने नहीं कहा। आप हर एक भक्त का नाम लिख देख लीजिए, प्रहलाद को लोगों ने नहीं कहा, मीराबाई को लोगों ने नहीं कहा, किसको नहीं कहा। भक्तों का मतलब है ही है कि वो समाज से कटके होता है, तो उस कटे हुए लोग को लोग जो है वो थोड़ा सा इधर उधर की बातें करती है। तो आप लोग अपनी जो है मन को मजबूत करिए और इस काम को करिए। और अंतिम काम दोस्तों क्या करना है, अंतिम चीज़ आपको एक काम और करना है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दान कर दिया आपने, गंगा स्नान कर दिया, सारे काम आपके हो चुके। अंतिम में आज आपके पितर जा रहे हैं तो शाम को, और शाम को कब करना है तो शाम को जैसे संध्या दीपक आप जलाते हैं अपने घर में दक्षिण की तरफ। अब बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि खुले में नहीं जला सकते, तो जी बिल्कुल आपकी मर्जी, आपकी इच्छा। क्योंकि अब खुले में जगह हो नहीं रही है तो मैं ऐसे ही दक्षिण की तरफ आपको बता देती हूँ। आपके यहाँ खुले में कोई जगह है तो दक्षिण की तरफ सरसों के तेल का, गाय के घी का, जैसा भी हो एक दीपक जला दीजिएगा। अब आप लोग पूछेंगे बाती कौन सी रखी है, लंबी भी रख सकते हैं, गोल भी रख सकते हैं। तो इस तरह से करके आज संपूर्ण ये पांच काम कर लीजिएगा दोस्तों। और चलिए अब वीडियो अच्छी लगे तो आप बताइएगा ज़रूर, और आज नौ बजे मेरे साथ अपनी बातें ज़रूर शेयर करिएगा, और मैं भी अपनी साथ आपके साथ कुछ महत्वपूर्ण बातों को आज शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए अब मिलती हूँ अन्य वीडियो में। धन्यवाद।